Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे मेथी का एक बहुत ही स्पेशल इंटरेस्टिंग सा नाश्ता जिसको सभी मन से खाएंगे। ज़्यादातर बच्चे हरी पत्तेदार सब्जियों को खाना पसंद नहीं करते हैं, लेकिन इस तरह से हम किसी न किसी तरीके से उनको कुछ अच्छा बना करके ये सब चीज़ें खिला सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज की अपनी वीडियो। इसके लिए हमने एक कढ़ाई ले ली है, उसमें हमने तीन चार चम्मच सरसों के तेल डाल के गरम कर लिए हैं और अब उसके अंदर हम तीन चार लहसुन की कलियां बारीक बारीक काट के डालेंगे और थोड़ी सी हींग डाल करके इनको हम अच्छे से भून लेंगे और दो कप पानी मिला करके इसको गर्म करेंगे। थोड़ा सा चिली फ्लेक्स अपने स्वाद के अनुसार, लाल मिर्चों का कुटा हुआ पाउडर जो होता है, कुटी हुई लाल मिर्चें अपने स्वाद के अनुसार और नमक अपने स्वाद के अनुसार मिला लें और पानी को गर्म कर लें। अब हम इसके अंदर डालेंगे एक कप रवा, रवा यानी सूजी, जो हमारे घरों में सभी के पास आमतौर से अवेलेबल होती है, सभी घरों में होती है। तो इसको हम थोड़ा-थोड़ा करके इस पानी के अंदर मिला लेंगे और इस प्रोसेस को करते हुए हमें आंच को धीमा ही रखना है और धीमी-धीमी आंच पर हम इसको मिक्स करेंगे तो ये पक जाएगी हमारी सूजी और इन मसालों का टेस्ट इसके अंदर अच्छे से आ जाएगा। और धीमी धीमी आंच पर हम इसको पकाएंगे तो ये थोड़ी सी गाढ़ी हो जाएगी और जब ये थोड़ी गाढ़ी हो जाए तो हम इसको गैस को बंद कर देंगे और इसको ढक करके रख देंगे पाँच सात मिनट के लिए ठंडा होने के लिए। इतने में हमारी जो सूजी है वो अच्छे से फूल जाएगी। तब तक हम अपनी और दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो अब हम लेते हैं मेथी। मेथी को हमने अच्छे से धो करके साफ़ कर लिया है और अब हम इसको बारीक बारीक काट लेंगे। तो चलिए, जब तक हम मेथी काटते हैं आप एक ज़रूरी काम कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए। और वीडियो अगर आपको अच्छी नहीं लगती है तो आप वीडियो को डिसलाइक भी कर सकते हैं। तो ये देखिए, हमने बारीक बारीक बिल्कुल मेथी को काट लिया है और अब हम इस मेथी को काट करके एक तरफ एक बाउल में रख लेंगे और चलते हैं दूसरी तैयारी में। अब हम लेंगे दो तीन उबले हुए आलू। यहाँ पर मेरे पास तीन आलू उबले हुए रखे थे, तो तीन उबले हुए आलू इनको हम कद्दूकस में से इस तरह से मैश कर लेंगे। अगर हम इस प्रोसेस को हाथ से करते हैं, यानी आलू को हाथ से मैश करते हैं, तो कहीं-कहीं थोड़ी बहुत गुठलियाँ रह जाती हैं जो बीच में अच्छा टेस्ट नहीं देती है। तो इसलिए इनको हम कद्दूकस की सहायता से ही इस प्रोसेस को करेंगे। तो ये देखिए हमने सारे आलूओं को कद्दूकस कर लिया है और इनका हमारा एक अच्छा सा पेस्ट सा बन गया है। बिल्कुल बारीक बारीक आलू हमारे हो गए हैं। और जो हमने सूजी का मसाला बनाया था, सूजी को जो हमने पानी में उबाला था, अभी हम उसको इन आलूओं के अंदर डाल लेंगे। ये हमारी ठंडी हो गई है सूजी, लेकिन अभी हल्की हल्की थोड़ी सी गर्म है। और एक चम्मच हम इसमें कॉर्नफ्लावर का डालेंगे। ये इसको बाइंडिंग का काम करेगा और हम इसमें जो हमने मेथी काटी थी, उस मेथी को भी इसके अंदर मिक्स कर लेंगे। आप यहाँ पर चाहें तो इसके अंदर हरी मिर्च भी डाल सकते हैं, लेकिन बच्चे हरी मिर्च को नहीं खाते हैं तो इसलिए मैंने इसमें नहीं डाली है। तो इसको हम अच्छे तरीके से एक आटे की तरह से बना लेंगे, जैसे हम आटे का डो बनाते हैं, उस तरह से एक अच्छा सा स्मूथ सा इसका डो तैयार कर लेंगे। और इस तरह से अगर ये हमारे हाथों पे थोड़ा थोड़ा चिपकता है तो हम थोड़ा सा इसमें तेल का हाथ लगा करके और फिर इसको दोबारा से मैश करेंगे तो ये हाथों पर नहीं चिपकेगा। और थोड़ा सा ये देखिए हमने इसमें दो चम्मच तेल इसके अंदर मिला लिया है और हाथों पर भी लगा लिया है। तो इससे ये चिकनाई की वजह से हाथों पर नहीं चिपकेगा और बर्तन पर भी नहीं चिपकेगा। तो इस तरह से इसका हम अच्छा सा एक डो हमने बना लिया है। और अब हम थोड़ा सा हाथों पर चिकनाई लगा करके इसके गोले बना लेंगे और उन गोलों को हम प्लेन नीचे सरफेस पे इस तरह से हाथ की सहायता से गोल गोल लंबे लंबे बेल लेंगे। इस तरह से बेलने के बाद हम इनको चाकू के साथ छोटे छोटे पीसेस में काट लेंगे। तो ये इस तरह से हमने सभी को छोटे छोटे बारीक बारीक पीस में काट लिया है और फिर इनको एक हल्की सी शेप दे देंगे। शेप आप इसमें कोई भी दे सकते हैं, किसी भी शेप में आप इनको बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर इनकी छोटी छोटी सी ही शेप दी है, ज़्यादा बड़े मैंने नहीं बनाए हैं। और इसी तरह से मैंने सभी पूरे आटे के मिश्रण की गोलियाँ बना के रख ली हैं। इनको मैंने थोड़ी सी लंबी ऑल शेप में बनाया है। तो और दूसरी तरफ़ हमने तेल गर्म होने के लिए रख दिया था। तो अब हम इस, इन सभी पकौड़ियों को एकदम तेज़ गरम तेल में डालेंगे और एक एक करके हम सभी गोलियों को डाल देंगे। और यहाँ पर विशेष ध्यान देने की ये बात है कि इसमें तेल को हम एकदम तेज़ गरम रखेंगे। थोड़ा सा भी ठंडा तेल हम इसमें नहीं रखेंगे क्योंकि तेल अगर ठंडा होगा तो हमारी ये जो गोलियाँ हैं ये फट सकती हैं। तो इसलिए तेज़ आँच पर ही हम इसको बनाएँगे। और ये देखिए हमारी ये गोल्डन ब्राउन हो गई है।
और एकदम कितनी सुंदर देखने में ये हमारी पकौड़ियाँ बनी है। जितनी ये देखने में सुंदर है, उतनी ही ये खाने में भी बहुत स्वादिष्ट है। तो इसी तरह से हम अगला बैच भी निकाल लेंगे और इन सभी पकौड़ियों को हम गरम गरम तेल में तल करके निकाल लेंगे। तो ये लीजिए हमारी गर्मा गर्म मेथी की पकौड़ियाँ तैयार हैं और इनको आप चाय के साथ नाश्ते के समय या सुबह या शाम किसी भी समय खा सकते हैं और बच्चे भर पेट इनको खाएँगे और इसके साथ ही मेथी को भी खा जाएँगे। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर अवश्य करें और अगर आपको वीडियो पसंद नहीं आती है तो आप डिसलाइक का बटन भी दबा सकते हैं। तो मिलते हैं इसी तरह की अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय जय हिंद, जय भारत।